इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह वायुमार्ग में सूजन को भी कम करता है और सांस लेने में आसान बनाता है। टेक्साइन M टैबलेट को खाने के साथ या बिना डॉक्टर की सलाह के खुराक और अवधी में लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रती कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है। अपनी स्वास्थि सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुश प्रभाव मतली, दस्थ, उल्टी, मुव में सूखापन, सिर्दर, तवचा पर लाल चिकते, फ्लू जैसे लक्षन और ठकान हैं। इनमें से अधिकान शस्थाई हैं और आम तोर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इनमें से किसी भी दुश प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है। कभी भी स्व दवा का समर्थन न करें या किसी अन्य व्यक्ति को अपनी दवा की सलहा न दें। इस दवा को लेते समय पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ लेना फायदेमंद होता है। यदि आप गुर्दे की बीमारी से पीडित हैं, तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।